अब इंसान के दिमाग में लगेगी चिप, पुरानी यादों को नए शरीर में किया जा सकेगा ट्रांसफर। न्यूरालिंक यूएसए की एक कंपनी है जिसके फाउंडर Elon Musk है। Neuralink Brain Chip बनाने वाली कंपनी है। यह चिप आपकी सोच को बिना बोले या लिखे मशीन को बताती है। यह एक ऐसी कंपनी है जो इंसानों का जीवन और भी सरल और तेज बनाएगी। इस चिप का आकार नाखून से भी छोटा है। न्यूरालिंक टेक्नोलॉजी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की दुनिया को विकसित करने की तरफ Elon Musk का एक कदम है। न्यूरालिंक इंसान के दिमाग के अंदर सर्जरी के जरिए एक ब्रेन चिप को इम्प्लांट करता है। इसके साथ ही बहुत ही पतली तारों को रोबोट की सहायता से दिमाग में लगाया जाता है। यह तारें दिमाग से सिग्नल कलेक्ट करके ब्रेन चिप को भेजती है। अभी तक इस ब्रेन चिप का प्रयोग केवल सुअर और बंदरों पर किया गया है। इस चिप की मदद से साइंटिस्ट यह पता लगा रहे हैं कि तरह-तरह की गतिविधियां करते समय इन जानवरों के दिमाग में किस तरह के बदलाव होते हैं। इस ब्रेन चिप की मदद से इंसान बिना हिले ही किसी भी मशीन को कंट्रोल कर सकते हैं। हालांकि अभी इसका ट्रायल किसी भी मनुष्य पर नहीं किया गया है। न्यूरालिंक ने अपनी ट्रायल में कई जानवरों के दिमाग में ब्रेन चिप का प्रयोग किया गया है। न्यूरालिंक ने पिछले साल अप्रैल में एक वीडियो रिलीज किया था जिसमें कि एक बंदर बिना कुछ किए केवल ब्रेन चिप की मदद से पिंग पोंग गेम खेल रहा था। Elon Musk का कहना था कि वे जल्द ही इंसानों पर भी ट्रायल्स शुरू करेंगे। मगर हाल ही में एक जानवर सुरक्षा दल ने यूएसए की एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में न्यूरालिंक की शिकायत दर्ज की है। उनका कहना है कि ट्रायल के दौरान बंदरों के साथ क्रूरता की जाती है। उनका यह भी कहना है कि ब्रेन चिप लगाने के लिए 23 बंदरों को चुना गया था जिसमें से 16 की मौत हो गई है। केवल सात ही जिंदा बचे हैं। Elon Musk का कहना है कि ब्रेन चिप उन लोगों की मदद करेगा जो चल या हिल नहीं सकते। यह लोग अपना काम खुद कर सकेंगे। ये मशीन को कंट्रोल अपने दिमाग से कंट्रोल कर लेंगे। इसका प्रयोग सुरक्षा बलों और खुफिया जासूस द्वारा किया जा सकता है। भविष्य में अगर किस तरह इंसानी दिमाग को मशीन से जिंदा रखा जा सकेगा तो यह ब्रेन चिप उसको अमर भी बना सकती है। अगर कभी भविष्य में ये ब्रेन चिप हैक हो गई तो इसका गलत प्रयोग हो सकता है। अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस चिप को कंट्रोल करने लगा तो वो इंसानों पर कब्जा कर सकती है। अभी तक ह्यूमन ट्रायल नहीं हुआ, परंतु Elon Musk ने कहा है कि वे जल्द ही ट्रायल शुरू करेंगे।